हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का अंग्रेजी का पेपर हो चुका है। ये आप पेपर का सेट देख चुक देख सकते हैं कि HN है, ठीक है, ये अंग्रेजी का पेपर है। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि बहुत खुशी की बात है कि जितना आप सभी को पढ़ाए थे सेम टू सेम वही सब क्वेश्चन आया है। जितने भी छात्र पढ़े होंगे उन सभी को पता है कि कौन-कौन सा क्वेश्चन आप सभी को कराए थे। आप सभी को देखिए सभी क्वेश्चन के यहाँ पे आप सभी को हल बताते हैं, सभी आंसर आप मिला लीजिए कि कितने प्रश्न आप सही करके आए हैं। देखिए यहाँ पे समय तीन घंटा पंद्रह मिनट, पूर्णांक सत्तर नंबर का है, ये सभी आप सभी लोगों को पता है। चलिए आप सभी को प्रश्न बताते हैं। देखिए पार्ट ए है, आप सभी को क्वेश्चन नंबर वन से तीन तक आप सभी को इसका आंसर निकालना बहुत सटीक तरीका से सिखाए थे आप सभी को। पैराग्राफ ये आपके सामने है, देखिए आप पहले क्वेश्चन को पढ़िए। The Ganga is a symbol of, तो आप इसमें खोजिएगा कि सिंबल ऑफ लिखा कहाँ पे है, उसके आगे वाला आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए सिंबल ऑफ इंडिया लिखा है ना, इसके आगे वाला आंसर हो जाएगा age long culture and civilization. अब ऑप्शन में देखिए तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, India's age long culture and civilization. देखिए कितना सिंपल तरीका से आप लोगों को ट्रिक के माध्यम से इंग्लिश पढ़ना और आंसर निकालना सिखाए थे। अगला देखिए, what are the things loved by the author mention in the given passage. इस पैसेज में क्या thing loved the author mention किया है, तो देखिए ऑथर ने क्या मेंशन किया है, तो यहाँ पे आप देखिए हिमालयाज के बारे में, वैली ऑफ हिमालयाज, ठीक है। तो यहाँ पे पूरे आप सेम टू सेम ये आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसका सही ऑप्शन डी वाला हो जाएगा कि the snow peaks and deep valley of Himalayas as well as the rich and vast plain below. तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का जो प्रश्न है, which word in the passage is opposite victory. तो विक्ट्री का जो अपोजिट होता है डिफीट होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही था। अब इसके आगे देखिए जितने भी प्रश्न कराए आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम आया है, आप सभी पढ़े होंगे तो आप सभी क्वेश्चन को देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे the bell before the they reached, तो आप सभी को बताए थे कि जब यहाँ पे बिफोर आता है तो इसके पहले वाला पास्ट परफेक्ट में होता है, किसमें होता है, पास्ट परफेक्ट। और पास्ट परफेक्ट का आप सभी को बताए थे कि हैड रंग होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए ये भी प्रश्न आपको करा के भेजे थे कि ही स्लेप्ट एक ग्रीन ट्री, यानी कि एक ग्रीन ट्री के नीचे कोई रहता है तो वहाँ पे हमेशा क्या लगता है, अंडर लगता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी आपको प्रश्न कई बार बताए थे, ठीक है, आप लोग देखे होंगे तो आप सभी को पता होगा। अब देखिए ये तो आप कई बार प्रश्न कराए थे, बताइए ये प्रश्न है, आप सुबह के वीडियो भी देखे होंगे तो आप इस प्रश्न का आंसर सही निकाल सकते हैं। माई ब्रदर, आपको बार बार बता रहे थे कि माई ब्रदर, देखिए my brother loves to share his toys, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये प्रश्न भी आपको कई बार करा के भेजे थे।
देखिए आप सभी यदि वीडियो देखते होंगे तो आप सभी को ये प्रश्न का आंसर आप सभी को पता होगा। फ्रेंड्स जितने भी छात्र मेरे द्वारा पढ़ाया गया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि बताइए आपकी ये प्रश्न कराया गया था कि नहीं कराया गया था आप लोगों को। देखिए सातवां नंबर का, which of the following words is misspelled, यहाँ से मिस स्पेल्ड बताना था, ऐसे क्वेश्चन भी आपको करा के भेजे थे, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आठवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, ये आपको बार बार जब भी पढ़ा रहे थे तो प्राउड के बारे में हमेशा बता रहे थे कि प्राउड रहता है तो इसके आगे आने वाला शब्द हमेशा प्रीपोजिशन ऑफ लगाइएगा। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, आपको पैसेज से संबंधित क्वेश्चन था तो आपको पैसेज से संबंधित जितने भी क्वेश्चन रहता है आपको आंसर निकालना सिखाए थे। देखिए नौ नंबर का ये आपके सामने पैसेज था, इस पैसेज को पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको इसका आंसर निकालना था। देखिए यहाँ पे है कि the town was from village, यहाँ पे विलेज यानी विलेज से कितने दूरी पर आपका शहर था। तो देखिए इसमें अब जब इस वाक्य को पूरा पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए सिक्स, सिक्स मील लिखा है ना, तो ऑप्शन में यही वाला क्या हो जाएगा आपका सही जवाब था, सी वाला ऑप्शन आपका सही था। अगला देखिए दसवां नंबर का कि the fare of the bus was dot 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 only way. अब यहाँ पे इसका निकालना था आंसर। देखिए आपका देखिए पैसे से कितना सिंपल, आप इस पैसे को पढ़ते चले जाएंगे तो आपको यहीं पे मिल जाएगा थर्टी पैसा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, थर्टी पैसा होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही था। आपको इसी प्रकार से सभी का आंसर निकालने का तरीका आप सभी को भेजे थे, ठीक है। तो आप सभी यदि मेरे द्वारा पढ़ाया जाता है उसको पढ़ते होंगे तो आपका सभी हंड्रेड परसेंटेज आंसर करेक्ट करके आए होंगे। ग्यारह नंबर का देखिए, democratic election were held in South Africa is and Mandela become the first black president of a new, new nation, यानी कब हुआ था तो उन्नीस सौ चौरानवे में। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बारह नंबर का कि Lencho wrote a letter to God asking for a, कितने पैसे के लिए लेटर लिखा गया था तो हंड्रेड पैसे के लिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये पैसेज कराते समय ये वाला क्वेश्चन भी आपको बताए थे। अगला देखिए कि Valli was dot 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 year old girl थी, तो कितने ईयर ओल्ड गर्ल थी तो आठ ईयर। तो इसका सही जवाब क्या होगा एट। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये पैसेज तो आपको जितने भी पेपर कराए थे हर पेपर में ये पैसेज आपको कराया गया था ना। देखिए क्या है आपका कि ये पैसेज आपको पढ़ना था यहाँ से, मतलब ये एक्सट्रैक्ट रहता है ना, ये क्या है आपका एक्सट्रैक्ट रहता है। इसको पढ़ने के बाद इससे संबंधित आपको आंसर बताना रहता है कि who is the poet of the poem fire and ice, यानी फायर एंड आइस किस लेखक के द्वारा, किस कवि के द्वारा लिखा गया है। तो फायर एंड आइस इस सभी आपको याद होगा किसके द्वारा लिखा गया था, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा। इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या था, बी वाला ऑप्शन सही है।
देखिए जितने भी प्रश्न आपको करा के भेजे तो वही सब प्रश्न आया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पंद्रह नंबर का question, what does the poet compare fire, यानी फायर की तुलना किससे किया गया है? Hatred, heart, desire, A A and B दोनों से। तो आपका इसका किससे किया गया था? डिजायर से। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या है, सही है, ठीक है। अगला देखिए सोलह नंबर का कि मिसेज पम्फरी वाज ए, मिसेज पम्फरी के बारे में आप सभी को बार बार कराए थे कि मिस, मिसेज पम्फरी वाज ए मतलब क्या थी, तो क्या थी, एक रिच लेडी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि मिस्टर मिसेज पम्फरी जो थी एक रिच लेडी थी। अगला देखिए आप प्रश्न देख लीजिए, और ये तो देखिए प्रश्न जो आपके सामने है ये तो एकदम सेम टू सेम यही क्वेश्चन कराए थे आप सभी को कि what did Hari Singh want from Anil, यानी कि हरि सिंह अनिल से क्या कराता था, तो काम वर्क कराता था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या है, सही है। अगला देखिए what type of man was Griffin, ठीक है। तो यहाँ ग्रिफिन के बारे में पूछ रहा है कि ग्रिफिन एक आदमी क्या था, तो लॉलेस पर्सन था और ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, ये दोनों था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर देखिए कि what did Ebright star collection in childhood, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि जो चाइल्डहुड जो बचपना में इब्राइट क्या क्या कलेक्ट करता था, तो यहाँ पे क्या कलेक्ट करता था, तो रॉक्स, क्वाइंस और बटरफ्लाइज, ये तीनों कलेक्ट करता था। तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव, ठीक है। बीस नंबर का देखिए कि what was Bholi's real name, यानी कि भोली का रियल नाम क्या था। ये आपको हंड्रेड कई बार ये भी क्वेश्चन करा के भेजे थे कि भोली का रियल नाम क्या था, तो आप सभी को पता है कि सुलेखा था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन आपको करा के भेजे थे मैक्सिमम क्वेश्चन आपको सेम टू सेम वही प्रश्न आपको देखने के लिए मिला है। आप यदि मेरे द्वारा पढ़ाया जाता है, आप उसको पढ़ते होंगे तो आप सभी को पता है कि मेरे द्वारा जितने भी प्रश्न कराए गए हैं कितने प्रश्न कराए गए थे। आइए लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको बता देते हैं। देखिए पार्ट बी, पार्ट बी में देखिए आपको इस प्रकार से पैसेज था, पैसेज का आंसर निकालना आप सभी को सिखाए थे, तो आप इस पैसेज को देख लीजिए। अब देखिए दूसरा number same to same question आया है, जो आपको एप्लीकेशन लिखने का तरीका बताए थे, उस एप्लीकेशन लिखने के तरीका में यही एप्लीकेशन आपको लिखवाए भी थे कि your principal to grant your five days leave to attend your sister marriage, यही कराए थे कि नहीं कराए थे आपको? पढ़ते होंगे तो आप सभी को पता है कि सेम टू सेम यही पैसे करा के आप सभी को भेजे थे, ठीक है। देखिए जितने भी प्रश्न आपको कराए थे वही सब प्रश्न आया है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।